हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आजकल त्योहारों की सीज़न चल रही है तो मैं एक स्वीट बनाने जा रही हूँ, suji ki barfi. तो चलें उसके इंग्रेडिएंट से शुरू करते हैं। वन कप सेमोलिना या सूजी, half cup desiccated coconut powder, two tablespoon देसी घी। सबसे पहले कढ़ाई लेंगे, उसमें देसी घी डालेंगे। घी थोड़ा सा गर्म हो जाए तो उसमें हम ये सूजी डालेंगे। हमें इसे स्लो फ्लेम पर रोस्ट करना है, इसका कलर नहीं चेंज होना चाहिए। आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि मेरे आने वाली नई रेसिपी की नोटिफिकेशन मिलती रहे। हल्की सी रोस्ट हो गई है, अब इसमें ये कोकोनट पाउडर डालेंगे। इसका कलर नहीं चेंज होना चाहिए। रोस्ट हो गई है, गैस बंद करेंगे और किसी बर्तन में निकालेंगे। ये बर्तन में निकाल दिया है। टू कप मिल्क या फिर जितनी सूजी ली है उसके डबल मिल्क लेना है। वन एंड हाफ कप शुगर या चीनी। इसी सेम कढ़ाई में हम ये दूध डालेंगे। इसके साथ ही ये शुगर डालेंगे। इसको चलाते रहेंगे जब तक एक बॉयल ना आ जाए और शुगर डिज़ोल्व ना हो जाए। इसमें बॉयल आ गया है और शुगर भी डिज़ोल्व हो गई है। अब इसमें जो हमने सूजी को रोस्ट किया था वो डालेंगे। स्लो फ्लेम पर इसको चलाते रहेंगे जब तक दूध ख़त्म ना हो जाए। दूध ख़त्म हो गया है, इसको चलाते रहेंगे जब तक ये साइड ना छोड़े। ये साइड से अलग हो गया है। अब हम कवर करके इसको स्लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए रखेंगे। दो मिनट बाद कवर को उठाकर हम इसको थोड़ा सा चलाएंगे। और गैस बंद करके इसको दो मिनट के लिए कवर करके रखेंगे। अब इसे हम प्लेट में निकालेंगे।
इसको थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रखेंगे। हाफ टी स्पून इलायची पाउडर। ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है, अब हम इसमें इलायची पाउडर डालेंगे। इसे अब हम स्मूथ करेंगे। मैंने इसे स्मूथ कर लिया है। अब इनके तीन हिस्से करेंगे। पहले वाइट हिस्से के हम छोटे-छोटे पेड़े बनाएंगे इस तरह से। इस तरह से हम बाकी सारे बना लेंगे। दूसरे हिस्से में मैंने ये ग्रीन फूड कलर डाला है, आप कोई भी कलर ले सकते हो। इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डालेंगे। इसको अच्छे से मिलाएंगे। अब दूसरे ग्रीन हिस्से के हम छोटे-छोटे पेड़े बनाएंगे इस तरह से। इस तरह से हम बाकी बना लेंगे। तीसरे हिस्से में मैंने रेड कलर मिलाया है, आप कोई भी कलर मिला सकते हो। अब इनके छोटे-छोटे पेड़े बनाएंगे इस तरह से। तीनों हिस्सों के मैंने ये पेड़े बना लिए हैं। तीनों कलर के पेड़े उठाकर हाथ में ऐसे रखकर इनको ऐसे प्रेस करते हुए इसे ऐसे राउंड घुमाते जाएं और ये शेप दें। इसी तरह से बाकी सारे बना लेंगे। ये मैंने सारे बना लिए हैं। इसके ऊपर लगाने के लिए मैंने ये आलमंड लिए हैं, आप कोई और ड्राई फ्रूट ले सकते हो। इसी तरीके से बाकी सब पर लगा लेंगे। सूजी बर्फ़ी की रेसिपी आपको अच्छी लगे तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलिएगा। Thank you for watching.